यार दोस्तों, क्या आपको पता है कि दुनिया के सबसे ज़्यादा जहरीले बिच्छुओं में से एक बिच्छू इंडिया का ही है? तो यार दोस्तों, आज का टॉपिक है all you need to know about scorpions in Hindi. यार दोस्तों, ये है मेरा एक छोटा सा चैनल Animalopedia. सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत thank you, और अगर नहीं किया है तो तुरंत कर दो। और हाँ, जब आप लोग सब्सक्राइब का वो लाल बटन दबाएंगे तो बाजू में एक घंटी आएगी, उसको ज़रूर दबा देना, क्योंकि उसके बाद एक जादू होगा, मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन और कंप्यूटर पे आने लगेगी। तो आइए अब शुरू करते हैं। पूरे वर्ल्ड में अभी तक 1988 स्कॉर्पियन की स्पीशीज़ आइडेंटिफाइड हैं और हर रोज़ कोई ना कोई नई स्पीशीज़ इनमें जुड़ती जा रही हैं। 1988 स्पीशीज़ में से केवल 25 स्पीशीज़ ऐसी हैं जिनके काटने से एक एडल्ट की मौत हो जाती है। और फैक्ट की बात यह है, स्कॉर्पियंस की जितनी भी स्पीशीज़ हैं वो सारी की सारी वेनमस हैं। जी हाँ दोस्तों, वो सारी स्पीशीज़ जहरीली हैं। फ़र्क बस इस चीज़ का होता है कि जो भी स्कॉर्पियंस होते हैं जिनका साइज, जिनका क्लॉ का साइज जो होता है वो छोटा होता है, वो ज़्यादा जहरीले होते हैं। लेकिन वहीं जिनके क्लॉ का साइज, क्लॉ यानी होता है पंजा, जिसको आप लोग चिमटा भी बोलते होंगे, कि क्लॉ का साइज बड़ा होता है वो कम जहरीले होते हैं। लेकिन मेरी ये बात सुन के कि जिनके क्लॉज का साइज बड़ा होता है वो कम जहरीले होते हैं, आप बिच्छुओं को पकड़ने मत चले जाइएगा, क्योंकि हर बिच्छू बहुत ज़ोर से काटता है। जितने भी बिच्छू होते हैं वो ज़्यादातर तो नॉक्टेरियल होते हैं, मतलब कि वो नाइट में एक्टिव होते हैं। लेकिन इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है कि आपको सर्दियों के सुबह भी बिच्छू एक्टिव मिल जाए। यार अलग-अलग बिच्छू अलग-अलग जगह रहना पसंद करते हैं, लेकिन ज़्यादातर बिच्छू पत्थर, झाड़ी और बाकी जगहों में रहना पसंद करते हैं। और जिन जगहों में ज़्यादा मॉइस्चर होता है वो जगह बिच्छू के लिए बेस्ट जगह होती है। यार हर बिच्छू की आठ टांगे ही होती हैं और हर बिच्छू का जहर उनकी पूंछ में ही पाया जाता है। यानी कि अगर बिच्छू की पूंछ काट दी तो वो आपका कुछ नहीं उखाड़ सकता। लेकिन याद रखिएगा, अगर आपने एक बार बिच्छू की पूंछ काट दी तो बिच्छू मर भी जाएगा, क्योंकि बिना जहर के बिच्छू भी जी नहीं सकता। और एक फैक्ट ये भी है कि बिच्छू कई महीनों तक बिना खाने पानी के जिंदा रह सकता है। लोग कहते हैं कि काले बिच्छुओं से दूर रहना चाहिए क्योंकि उनमें सबसे ज़्यादा जहर पाया जाता है, लेकिन मेरी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से ये केवल एक मिथ है। काले बिच्छू में भी बहुत ज़्यादा जहर होता होगा, लेकिन जो दुनिया के सबसे ज़्यादा दो जहरीले बिच्छू हैं उसमें से सबसे ज़्यादा जहरीला है डेड स्टॉकर और सेकंड नंबर पे है इंडियन रेड स्कॉर्पियन। उनका कलर ब्राउनिश और रेडिश है। और अगर इंडियन रेड स्कॉर्पियन की बात करें तो जी हाँ दोस्तों, ये इंडिया का सबसे ज़्यादा जहरीला बिच्छू है। इसके काटने पर अगर आपको ट्रीटमेंट नहीं मिला तो बहत्तर घंटे में आपकी डेथ हो जाएगी। और हाँ याद रखिए, बहत्तर घंटे आपको दर्द से बहुत ज़्यादा झेलना पड़ेगा। जिन लोगों को रेड इंडियन स्कॉर्पियन ने काटा है उनका यही कहना है कि दर्द झुलसा देने वाला होता है। जहाँ पे भी बिच्छू काटता है वहाँ पे एक बहुत बड़ा काला और वाइट वाइट कलर का दाग पड़ जाता है जो ज़िंदगी भर रहता है और इनके काटने पे बॉडी बहुत ज़्यादा शिवर करने लगती है। रिसर्चर्स का ये कहना है, बिच्छू के काटने के बाद 50 टू 60 परसेंट उसके जहर का असर केवल छः घंटे में ही कम हो जाता है, लेकिन चार से पाँच दिन तक उसके साइड इफेक्ट्स रहते हैं। अगर आपको एक बिच्छू ने काट लिया है तो आप क्या करेंगे? एक घरेलू और इफेक्टिव उपाय ये है कि आप प्याज को काट के उसका रस इफेक्टेड एरिया पे लगा लीजिए और चाहे वो कोई भी बिच्छू काटे, डॉक्टर्स के पास एक बार ज़रूर जाएं। अगर आप बिच्छुओं को अपने घर से दूर करना चाहते हैं या आपके घर के आसपास बिच्छू आ रहे हैं और आप नहीं चाहते कि आपके घर के अंदर घुस के किसी को काट भी लें, तो बेटर रहेगा कि आप एक स्प्रे बॉटल में पेपरमिंट या तो दालचीनी या तो विनेगर भर के जहाँ जहाँ पे बिच्छुओं के रहने की जगह है वहाँ पे उसको स्प्रे कर दीजिए। इन सब के अंदर बहुत ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है जिसको बिच्छू बिल्कुल नहीं पसंद करते और बिच्छू वहाँ से चले जाते हैं। और अगर आपके घर में एक बिच्छू आ गया है तो प्लीज़ यार उसको मारिए मत, उसको साइड कर दीजिए। आप एक वाइपर और या झाड़ू का मदद ले सकते हैं। हर जानवर में लाइफ, फीलिंग्स और इमोशंस होते हैं, इंसानों की ही तरह। तो प्लीज़ बिच्छू या कोई और भी जानवर हो, कभी उसको मारिए मत। और हाँ, ये चीज़ हमेशा याद रखिए कि बिच्छुओं और हर जानवर से घर उनका आपने छीना है। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलता हूँ आपको ऐसी ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।